Good afternoon friends, और आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी। ठीक है, पावर पॉइंट स्टडी में हम क्या पढ़ेंगे आज? पढ़ेंगे हम lucent. हम ये शाम के बैच में शाम को 6 बजे क्या पढ़ेंगे, रोज lucent पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें lucent का भाग 9 पढ़ेंगे उसमें। ठीक है, lucent का भाग 9 पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें हम पढ़ेंगे विवाह के प्रकार। ठीक है, lucent के बारे में, lucent में पढ़ेंगे विवाह के प्रकार, विवाह के प्रकार। ठीक है, कि विवाह कितने प्रकार के होते हैं, कि विवाह कितने प्रकार के होते हैं, ये lucent में मतलब किसमें बताया गया है, उत्तर वैदिक काल में बताया गया है कि विवाह कितने प्रकार के होते हैं। ठीक है, इसमें विवाह कितने प्रकार के विवाह होते हैं, 8 प्रकार के होते हैं। कितने? 8 प्रकार के, 8 प्रकार के। ठीक है, विवाह कितने प्रकार के होते हैं? विवाह 8 प्रकार के विवाह होते हैं। ठीक है, ये किसमें बताया गया है? उत्तर वैदिक काल में कितने बताया गया है कि विवाह कितने प्रकार के होते हैं? विवाह होते हैं 8 प्रकार के होते हैं। ठीक है, कितने? 8 प्रकार के विवाह होते हैं। ठीक है, इसमें सबसे पहला विवाह <coughs> कौन सा है? ब्रह्म विवाह। ब्रह्म विवाह कौन सा? ब्रह्म विवाह। ठीक है, इसमें हम क्या पढ़ेंगे? ब्रह्म विवाह के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ेंगे ब्रह्म विवाह के बारे में। इसमें क्या होता है, लड़की का जो पिता होता है, ठीक है, जो लड़की का पिता होता है वो अपनी इच्छा से अपनी पुत्री का विवाह किसी भी मतलब किसी के भी पुत्र से कर सकता है। कितना? लड़की की पिता की इच्छा के अनुसार, पिता लड़की की पिता की इच्छा से, किसके? लड़की की पिता की इच्छा से। ठीक है, इसमें उपयुक्त को मतलब किसी जिसके पुत्र से विवाह करेगा उसको बिना कुछ प्रतिफल दिए, उससे बिना कुछ प्रतिफल लिए, मतलब उसे किसी प्रकार का दहेज ना लेकर वह अपनी पुत्री से विवाह करने का प्रस्ताव रखता है। ठीक है, बिना किसी प्रतिफल के, यानी बिना किसी दहेज के। ठीक है, ये होता है ब्रह्म विवाह। ठीक है, और दूसरा होता है देव विवाह, देव विवाह, ठीक है। इसमें क्या होता है, पिता अपनी पुत्री को किससे, पिता जो पिता होता है लड़की का, वो अपनी पुत्री का विवाह, इसमें भी पिता की इच्छा होती है, पिता अपनी लड़की का विवाह किससे, पुरोहित से करता है, ठीक है। पिता अपनी पुत्री का विवाह किससे करता है, पुरोहित। पुरोहित पुराने टाइम में किसको एक तरीके से ब्याहता है, मतलब पुरोहित को पहले राजा के तौर पे माना जाता था, ठीक है। देव विवाह, इसको क्या कहते हैं, देव विवाह, इसको क्या कहते हैं, देव विवाह। और नंबर तीसरा होता है अर्श विवाह, ठीक है। इसमें क्या होता है, ब्याह करने वाला पुरुष कन्या के पिता के प्रति सम्मान प्रदर्शित करने के लिए उसे एक बैलों की जोड़ी भेंट करता है। पहले क्या होता था कि पहले के ज़माने में जो विवाह होते थे तो जो उसका पिता होता है, लड़की के पिता, ठीक है, पिता होता था लड़की का, लड़की का पिता होता था, उसको कोई पुरुष, मतलब कोई भी पुरुष इनके पिता के प्रति क्या करता था, सम्मान प्रदर्शित करता था। क्या सम्मान, और एक बैलों की जोड़ी देता था, एक बैलों की जोड़ी देता था। ये किसी मतलब दहेज के तौर पर नहीं, एक तरीके से सम्मान के रूप में इनके पिता को एक बैलों की जोड़ी और इन सम्मान के, और इनको एक तरीके से अपने इनके पिता के प्रति अपना सम्मान प्रस्तुत करता था। तो लड़की का पिता मतलब इससे किसी उस पुरुष से क्या कर देता था, विवाह कर देता था, ठीक है, ये था, ठीक है। कौन सा था, अर्श विवाह, ठीक है। अब कौन सा है चौथा, प्रजापति, प्रजापति विवाह, ठीक है। इसमें क्या कहता है, विवाह का प्रस्ताव विवाहित की ओर से आता था, मतलब विवाह का प्रस्ताव होता था वो किसकी तरफ से, पुत्र की तरफ से आता था विवाह का प्रस्ताव, पुरुष या लड़के की ओर से आना, ठीक है। इसमें क्या होता है, प्रजापत विवाह में विवाह प्रस्ताव लड़के की ओर से आता था, ठीक है। इसमें इनके पिता को, क्योंकि लड़की के पिता को इनके पुत्र की तरफ से क्या आता था, विवाह का प्रस्ताव आता था, मतलब दूसरे पक्ष से विवाह का प्रस्ताव आना। असुर विवाह, ठीक है। इसमें क्या होता था, असुर विवाह में क्या होता था, पुरुष की तरफ से, किसके, पुरुष की तरफ से, लड़कों वालों की तरफ से, किसके, लड़के वालों की तरफ से लड़की के पिता। क्या होता था असुर विवाह में, लड़के वाले पक्ष के जो लोग होते थे वो लड़की के पिताजी को नगद धनराशि देते थे, ठीक है। क्या नगद धनराशि देते थे, दहेज के रूप में नगद धनराशि या वस्तु किसी भी चीज़ के तौर पे इनको दहेज देते लड़की के पिता को, ठीक है। जो विवाह उपरांत इनके लड़की के पिता को वापस देनी पड़ती थी, ठीक है। ये होता था असुर विवाह, ठीक है, ठीक है। और क्या होता था, गंधर्व विवाह, इसे कहते हैं प्रेम विवाह, प्रेम विवाह जो कि आजकल बहुत हो रहा है। कौन सा, प्रेम विवाह। गंधर्व विवाह होता है प्रेम विवाह, ये माता पिता की बिना अनुमति के होता था। कौन सा, माता पिता की, इसमें माता पिता की क्या होती थी, अनुमति नहीं होती थी, ठीक है। राक्षस विवाह, इसमें होता था कन्या का अपहरण कर, कन्या का अपहरण कर, अपहरण करके विवाह करना, अपहरण करके विवाह करना, ठीक है। किसमें, राक्षस विवाह में होता था कन्या का अपहरण करके विवाह करना, ये राक्षस विवाह में आता था, ठीक है। पिशाच विवाह, कन्या से क्या होता था? पिशाच विवाह में क्या होता था? कन्या से बलात्कार करके उससे विवाह करना, ठीक है। ये क्या होता है? पिशाच विवाह, राक्षस विवाह, गंधर्व विवाह, असुर विवाह, ब्रह्म विवाह, प्रजापति विवाह, अर्श विवाह और देव विवाह, ठीक है। ये हो गए 8 प्रकार के विवाह, ठीक है। और उसमें नोट हैं कुछ, ठीक है। इसमें असुर, ठीक है, और असुर विवाह कौन करते थे? असुर विवाह पहले कौन करते थे? असुर विवाह पहले वैश्य और शूद्र लोग करते थे। वैश्य व शूद्र। क्या होता था पहले टाइम में विवाह? असुर विवाह कौन करता था? वैश्य और शूद्र लोग कौन सा असुर विवाह करते थे। इस असुर विवाह में क्या होता था? इसमें ये पैसे देकर इनकी कन्या से विवाह करते थे। लड़के वाले पैसे देते थे कन्या के पक्ष में और विवाह उपरांत इसको मतलब कन्या एक तरीके से दहेज के तौर पर देते थे, ठीक है। और विवाह उपरांत उनके पिताजी इस चीज़ को वापस कर देते थे कन्या के साथ, ठीक है। इसके बाद कौन सा है? गंधर्व विवाह। इसमें क्या होता था? गंधर्व विवाह। गंधर्व विवाह कौन करता था? गंधर्व विवाह कौन करता था? गंधर्व विवाह केवल क्षत्रिय। क्या होता था पहले के राजा महाराजा लोग होते थे वो गंधर्व विवाह पर इसलिए विश्वास करते क्योंकि वो क्षत्रिय है, उसके संग कोई शादी तो करेगा नहीं, इसलिए वो गंधर्व विवाह मतलब किसी भी कुल के या किसी भी कन्या को वह भगाकर माता पिता की बिना अनुमति के ये विवाह कर लेता था, ठीक है। और इसमें गंधर्व विवाह में क्षत्रिय और कौन से विवाह करते थे? गंधर्व और राक्षस विवाह, ठीक है। ये दो प्रकार के विवाह ये लोग करते थे। और ठीक है, इसमें ये तो हो गया, ठीक है। और चार सिर्फ ब्राह्मणों के लिए, ब्राह्मणों के लिए केवल चार विवाह हैं, ठीक है, केवल चार विवाह ही मान्य हैं, ठीक है। ब्राह्मण लोग सिर्फ चार विवाह पर ही विश्वास करते थे। कौन सा? ब्रह्म विवाह, देव विवाह, अर्श विवाह और प्रजापत विवाह। इन चार विवाह पे कौन? ब्राह्मण लोग ही चार विवाह करते थे, ठीक है।
ठीक है, अब विवाह के बाद पढ़ेंगे महाजनपदों का उदय। ठीक है, कौन से, जो उत्तर वैदिक काल में 16 महाजनपद हुए, ठीक है, जिनके बारे में सभी को बताया गया है। ठीक है, उन 16 महाजनपदों के बारे में हम क्या पढ़ेंगे, आगे पढ़ेंगे कि 16 महाजनपद कौन कौन से हैं। ठीक है, 16 महाजनपद किस प्रकार से दिए गए हैं। ठीक है, महाजनपदों का उदय। ठीक है, इसमें क्या पढ़ेंगे अपन लोग, महाजनपदों का उदय, महाजनपदों का उदय। ठीक है, इसमें 16 महाजनपद कौन कौन से थे, उनकी राजधानी कौन सी थी, आधुनिक नाम कौन कौन से हैं, ये हम पढ़ेंगे। ठीक है, किनके, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। जनपद कितना, भारतवर्ष को कितने 6 महाजनपद, कितने भारतवर्ष को, इसमें एक पॉइंट है कि भारत को, भारतवर्ष को, ठीक है, भारतवर्ष को बौद्ध धर्म के जन्म के पूर्व 6वीं ईसा पूर्व में, किसमें, 6वीं ईसा पूर्व में 16 महाजनपदों के रूप में बांट दिया था। ठीक है, 16 महाजनपदों के रूप में बांट दिया था। कितनी, 16 महाजनपद के रूप में 6वीं शताब्दी में भारतवर्ष के, भारत में 6वीं ईसा पूर्व में इसको 16 महाजनपदों में भारतवर्ष को बांट दिया था। इसका उल्लेख किसमें, इसका उल्लेख है गौतम बुद्ध, इसका उल्लेख है बौद्ध ग्रंथ, इसके बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर, किसका, अंगुत्तर निकाय, बौद्ध धर्म में अंगुत्तर निकाय और जैन धर्म में, और जैन ग्रंथ में, सॉरी जैन ग्रंथ में भगवती सूत्र, भगवती सूत्र में इन 16 महाजनपदों का उल्लेख है, जिसमें बताया गया कि भारतवर्ष को 6वीं ईसा पूर्व में कितना 16 महाजनपदों के रूप में बांट दिया था। ठीक है, ये बताया गया है इन दोनों ग्रंथों में, बौद्ध धर्म, बौद्ध ग्रंथ में और जैन धर्म में बताया गया कि भारतवर्ष को 6वीं 7वीं ईसा पूर्व में 16 महाजनपदों के रूप में बांट दिया था। ठीक है, ये 16 महाजनपद कौन कौन से हैं इसके बारे में हम अभी आगे पढ़ते हैं। ठीक है, एक साइड डालेंगे हम जनपद, राजधानी और क्षेत्र, जनपद, राजधानी और क्षेत्र। ठीक है, अब इनको हम लाइन बाय लाइन लिखते हैं, ठीक है, कि कौन कौन से महाजनपद थे और क्या क्या है जी। अंग, पहला महाजनपद है अंग, जिसकी राजधानी क्या थी? चंपा, ठीक है, चमका, ठीक है। भगलपुरा, ये कौन सा क्षेत्र लगता था? भगलपुरा, भगलपुर मुंगेर, भगलपुर सॉरी मुंगेर, भगलपुर मुंगेर, ये कहाँ पे? बिहार में, ठीक है। भगलपुर मुंगेर कहाँ पे? बिहार में, ठीक है। ये कहाँ पे? बिहार, ठीक है। दूसरा है मगध, ठीक है। मगध कहाँ पे? इसकी राजधानी है राजगृह। राजगृह क्या इसकी राजधानी है और इसकी क्षेत्र कौन सा लगता था? पटना और गया, पटना एवं गया। पटना भी बिहार में ही है, ठीक है। तीसरा है काशी। तीसरा कौन सा है? काशी। इसकी राजधानी क्या थी? वाराणसी, ठीक है। क्या है इसकी राजधानी? वाराणसी। इसका क्षेत्र कौन सा था? वाराणसी के आसपास का, वाराणसी के पास का, आसपास का, ठीक है, वाराणसी के आसपास का क्षेत्र लगता था। कौशल, ठीक है, कौशल कहाँ का है? सांकेतिक सॉरी सकेत एवं श्रीवस्ती, ये कहाँ का लगता था क्षेत्र? पूर्वी उत्तर प्रदेश। कौन से? पूर्वी उत्तर प्रदेश का क्षेत्र लगता था, ठीक है। कौन सा? कौश का। वज्जा, ठीक है, वज्जा ये कौन सा लगता है? इसकी राजधानी क्या थी? वैशाली, वैशाली, ठीक है। ये क्या था? मुजफ्फरनगर के आसपास का, मुजफ्फरपुर के पास का, आसपास का, मुजफ्फरपुर के आसपास का। अंग, चंपा, भागलपुर, मुंगेर बिहार, ठीक है। मगध, राजगृह, राजधानी इसकी पटना एवं गया का क्षेत्र। काशी का लगता था वाराणसी, वाराणसी के आसपास का क्षेत्र। कौशल का क्या था? सांकेतिक वास्तवी एवं वास्तविक पूर्वी उत्तर प्रदेश। व्रज का है वैशाली, मुजफ्फरनगर के आसपास का क्षेत्र, ठीक है।
16 महाजनपद में भारतवर्ष को बांट दिया था, ठीक है। और इसके बाद पढ़ेंगे मल्ला, ठीक है, मल्ला। इसकी राजधानी क्या थी? इसकी राजधानी थी कुशीनारा, कुशीनारा, ठीक है। और इसका एक और नाम था इसका कुशीनारा या पावा। क्या थी इसकी राजधानी थी। और यह कहाँ का क्षेत्र था? देवरिया और गोरखपुर, देवरिया एवं गोरखपुर का क्या था ये क्षेत्र था, ठीक है। देवरिया और गोरखपुर का ये क्या था? क्षेत्र था, ठीक है। इसके बाद है चेद, चेद, ठीक है। इसकी राजधानी क्या थी? सुक्तिमती, सुक्तिमती क्या थी इसकी राजधानी थी। उसका क्षेत्र कौन सा लगता था? बुंदेलखंड। इसका क्षेत्र लगता था बुंदेलखंड, बुंदेलखंड का क्षेत्र लगता जो कि कहाँ पे? यूपी में है, ठीक है। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। इसके बाद कौन सी है? वत्स। इसका क्या, इसका कौन सा है? कौशाम्बी, कौशाम्बी क्या है इसकी राजधानी। फ्रेंड्स जितने लोगों को जोड़ सको उतने लोगों को जोड़, क्योंकि आज की क्लास के बाद इसके बाद बहुत अच्छी अच्छी क्लास ही चलेंगी, ठीक है। इसके बाद जो भी चीज़ रह गई उसके बाद देखना कितना धमाकेदार तरीके से इसको चलाते हैं, ठीक है। क्या हो गया? कौशाम्बी। कौशाम्बी कहाँ कौन सा क्षेत्र लगता है? इलाहाबाद, इलाहाबाद का क्षेत्र है, ठीक है, जो कहाँ पे? यूपी में पड़ता है, ठीक है। कुरु, ठीक है, कुरु जिसकी क्या राजधानी है? इंद्रप्रस्थ, ठीक है, जिसकी राजधानी क्या है? इंद्रप्रस्थ। ये कहाँ है? मेरठ और हरियाणा का क्षेत्र, मेरठ व हरियाणा, हरियाणा का क्षेत्र लगता है इसमें, ठीक है। किसका? इंद्रप्रस्थ, कुरु में, जो कि इंद्रप्रस्थ इसकी राजधानी है। इसमें कौन सा? हरियाणा और मेरठ का क्या लगता है? क्षेत्र लगता है। पांचाल, पांचाल, इसकी राजधानी कौन सी है? इसकी राजधानी दो हैं, अही क्षेत्र और काम्पिलिया, ठीक है, काम्पिलिया, ठीक है। इसकी राजधानी आधुनिक पश्चिमी उत्तर प्रदेश, आधुनिक पश्चिमी उत्तर प्रदेश, ठीक है, आधुनिक पश्चिमी उत्तर प्रदेश। सूरसेन, सूरसेन, इसकी राजधानी क्या थी? इसकी राजधानी थी मथुरा, और ये क्या लगता था? मथुरा, ठीक है। कौन सा क्षेत्र इसका? प्योर पर मथुरा इसका क्षेत्र है। गांधार, ठीक है, इसकी राजधानी कौन सी है? तक्षशिला, तक्षशिला इसकी क्या है? राजधानी। और इसका क्षेत्र कौन सा लगता था? पेशावर, पेशावर व कश्मीर। क्या लगता था इसका क्षेत्र? पेशावर या कश्मीर इसका क्षेत्र लगता था। किसका लगता था? गांधार का, ठीक है। जनपद में मल्ला, ठीक है, कुशीनारा, पावा इसकी क्षेत्र लगता देवरिया एवं गोरखपुर। चंदे, चंदे, ठीक है, इसका था सुक्तिमती बुंदेलखंड, ठीक है। वत्स, ठीक है, इसका था कौशाम्बी, ठीक है, इलाहाबाद का। कुरुकी, कुरुकी था इंद्रप्रस्थ, इसकी राजधानी थी इंद्रप्रस्थ, इसका क्षेत्र लगता था मेरठ, ठीक है। पांचाल,